अपने बल्ले से पूरा विश्व नापने वाले टीम इंडिया के कैप्टन विराट कोहली की पूरी दुनिया दीवानी है। सिर्फ cricket Fans ही नहीं, WWE की महान हस्तियां भी विराट कोहली की परफॉर्मेंस और उनके कद से अच्छी तरह वाकिफ हैं। तभी तो पूर्व WWE champion John Cena भी अपने instagram पर उनकी तस्वीर पोस्ट करते रहते हैं। इस बार जॉन सीना ने अपने instagram पेज पर विराट कोहली की एक ऐसी तस्वीर पोस्ट की है जिसने जॉन सीना के फैंस के साथ ही विराट कोहली के फैंस को भी हैरानी में डाल दिया। दरअसल जॉन सीना एक शब्द का WWE में अक्सर इस्तेमाल करते हैं। ये शब्द है you can't see मी, यानी आप मुझे देख नहीं सकते। कुछ इसी शब्द के अंदाज में जॉन सीना ने instagram पर विराट कोहली की तस्वीर पोस्ट की है, जिसमें विराट कोहली किसी से हाथ मिलाने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाते हैं, लेकिन वो जिससे हाथ मिलाना चाहते हैं वो शख्स तस्वीर में नहीं दिख रहा है। जॉन सीना ऐसी तस्वीरें अक्सर डालते रहते हैं जिसमें कैप्शन ही ना हो, जिससे कि उनके फैंस अपने तरीके से तस्वीर का मतलब निकालते हैं। अब न्यूजीलैंड के खिलाफ semifinal से पहले कैप्टन विराट की तस्वीर पोस्ट कर जॉन सीना क्या कहना चाहते हैं ये तो वही जाने, लेकिन आइए आपको कुछ कमेंट्स दिखाते हैं जो जॉन सीना के इस तस्वीर पर आए हैं। शेफ आरजे नाम के इंस्टा यूजर ने लिखा है, we can't see you sir. Anwar Virat नाम के इंस्टा यूजर ने लिखा है, जॉन सीना भी कोहली के फैन है। संदीप महादिक नाम के इंस्टा यूजर ने लिखा है, सिर्फ विराट ही जॉन सीना को देख सकते हैं। एक इंस्टा यूजर ने लिखा है, that invisible handshake. Shivaji Ganesh नाम के इंस्टा यूजर ने लिखा है, और रोहित शर्मा बात कर रहे हैं। सागर मांजरेकर नाम के इंस्टा यूजर ने लिखा है, WWE के फेक फाइटर भारतीय कप्तान विराट कोहली से हाथ मिला रहे हैं। जॉन सीना भारत में भी काफी लोकप्रिय है। बच्चे और युवा जहां जॉन सीना के फैंस हैं, जबकि जॉन सीना की पोस्ट को देखकर लगता है वो विराट कोहली के फैन हैं। इससे पहले साल 2016 में भी जॉन सीना विराट कोहली की तस्वीर instagram पर पोस्ट कर चुके हैं। उस वक्त भी जॉन सीना ने विराट की तस्वीर पर बिना किसी कैप्शन के पोस्ट किया था। 30 साल की उम्र में ही कैप्टन विराट ने कई बड़ी उपलब्धियां अपने नाम की हैं। 235 वनडे खेल चुके विराट कोहली शतक के मामले में सचिन तेंदुलकर के बाद विश्व के दूसरे बल्लेबाज हैं।
सचिन ने जहां उनचास शतक लगाए हैं, जबकि विराट अब तक 41 शतक जड़ चुके हैं। भारत की ओर से सबसे ज्यादा रन बनाने के मामले में virat kohli सचिन तेंदुलकर और गांगुली के बाद तीसरे नंबर पर हैं। इंग्लैंड के पूर्व क्रिकेटर माइकल वॉन भी virat kohli को सार्वकालिक क्रिकेटर बता चुके हैं। दरअसल अक्टूबर 2018 में अपने जन्मदिन के दिन वॉन ने बकरी के साथ एक सेल्फी पोस्ट की थी और कैप्शन में लिखा था, बर्थडे सेल्फी विद विराट। बकरी को अंग्रेजी में goat कहा जाता है, लेकिन यहाँ goat का मतलब है सार्वकालिक बल्लेबाज। तो वॉन ने इस बकरी के जरिए virat kohli को goat यानी ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम बताया था।
I'm glad you didn't say, is it the ideal 11? <laughs> Uh, but <laughs> jokes apart, um, yeah, look, as I said, I mean, um, having played 10 years, 11 now it's, it's my responsibility to play a role according to the... Um, I've been very happy if I walk in, in a situation where I understand that, you know, I need to play in a certain manner. I'm open to do that because if you're, if you're one-dimensional in your thinking, then I've walked in a, a few times literally as a number 4. So I, I've had to control the innings in the middle overs, and I've learned so much in this WorldCup along with, you know, spending time in the middle that, okay, this is also a role that you're supposed to play. And when situation arises, then you have to do that for the other guys to go and express themselves, knowing that one end, you know, I'm, I'm controlling an end and, and holding it till the end. So yeah, it's been, it's been nice. It's been a, it's been a different kind of a challenge for me, and, um, I've really enjoyed it, just rotating strike and, and understanding how to play in those middle overs. Um, and I, allowing the others, other guys, as you said, to come out and express. Hardik's come at 4, now Rishabh's batting at 4. So these guys can really come out and strike from ball 1, knowing that they have a lot of batting behind them. Um, and I think to, to go a long way in a tournament like this, you need to be flexible, uh, especially going with the situation of the game. You can't have a set batting order from ball 1 to ball 300 because um, a lot of situations change. And I think we've handled it well. We've gone along with the, the pace of the game, and that's why we've won the number of games that we have, and we intend to do the same. I mean, if the situation presents itself where the opening partnership is outstanding and someone needs to go at 3 and strike the ball, it's absolutely open to do that. So to win a tournament like this, you need to be very flexible and think on your feet. And I think we've, we've done that well so far, and, um, hopefully we can do the same thing in, in 2 more games.
All the teams, all the matches here have been won by the team batting first. Are you worried that the toss might be too important? I know India have chased well on occasion, but why do you think batting second has been so difficult for so many sides at this WorldCup?
Well, it comes back to the same point, handling pressure. Um, You know, you, you make uh, two bad decisions while you're chasing and the game goes away from you too far away to pull it back. So I, I assume that that's going to be the case because, you know, having, having been in so many chases, I understand that the pressure can be very high if you don't go with the pace of the game, and then understanding the magnitude of a tournament like this, you're probably going to end up making a couple of mistakes and the opposition's not going to let you off after that. So yeah, look, we're not worried about the toss. It's, it's an uncontrollable. You can't really predict what's going to happen at the toss. We have to be prepared both ways, and um, we're quite open to do that. Um, and if, if it is a factor, it is a factor. So we can't say if we lose the toss, we have no hope, um, because we should believe enough in ourselves um, as a side um, to overcome any kind of situation. So I think all teams prepare in that manner. But yeah, it's, it's a stat which I think is connected to pressure and not the pitch, to be very honest.
Uh, Virat, uh, uh, the uh, last two games you played with uh, five bowlers. Uh, is, there was no fallback option. Uh, you- given that this is a, a knockout game, is there a chance of revival or re- reviewing the plan? And is there a chance that two uh, wrist spinners coming back together again?
It's quite possible. Uh, yes, we played with five bowling options because it gives us a bit more depth in batting. Um, and mentioning the, the toss factor as well, if you're chasing a big total, then you need a bit more depth in batting. Um, so yeah, we played with five. We are up to reviewing that. Uh, otherwise, you were just told I got Kane out, so I can bowl. <laughs> I can bowl anytime. You know, I'm quite lethal uh, as long as I don't I, I don't slip on the pitch. So yeah, but uh, having said that, it's it's open for discussion because we need to be very balanced with what we take into the field. Um, at the same time, we need to make sure that the batting is deep enough for us to be chasing a score and, and being solid about that also. But yeah, five bowlers has worked well, but it's up for discussion.
I want to talk about Mahi, the personality in the team. This might be his last WorldCup for all you know.
Thank you.
<laughs> um, now, how, what is it? I'm not talking about the pressure. What is it like the mood in the camp? Yesterday he celebrated his birthday. I'm sure you guys would have celebrated. How much does it weigh on you as a captain and the dressing room's mind on Mahi, be, this being his last WorldCup? What is it that do you want to kind of give him, like you gave a good statement about Tendulkar in 2011 after winning the WorldCup? This is, is there something special that you want, want to send him off with?
Well, I, I didn't prepare that one in 2011, so um, I'm certainly not going to write anything down. Um, but yeah, look, it. I'm sure everyone, if you ask them, you know, about him, they have special things to say. And especially for us who started our careers under him, um, for us that doesn't change. Um, the respect will always be there because of the opportunity that he gave us, um, and the faith that he showed in us, and the way he's handled the whole team in transition over so many years. And now we are the ones who are, you know, taking Indian cricket forward. It, we understand the importance of that process. So Um, I'm glad you asked about MS the personality because a lot has been in focus otherwise. But um, yeah, look, when, when a person has done so much for the team, you have to appreciate and acknowledge what he's done for Indian cricket and how he's handled Indian cricket and taken the respect for Indian cricket so high all over the world. Um, so yeah, from that point of view, we're all very grateful for what he's done for Indian cricket and for us. Um, and he's always been in a very happy, jovial mood all the time whenever we see him. And yesterday was again a very, very happy moment for him, for the whole team, just to see a smile on his face. And he's in a very comfortable, very happy space at the moment. And I'm not thinking of anything uh, apart from that because the, the, the main focus right now is to do what we need to do tomorrow and then, um, you know, on to another one hopefully. And um, yeah, just have a good WorldCup. But from the respect point of view for MS, it's it's always going to be sky high, especially in my eyes, because I know how difficult it can be to make a transition of captaining also, you know, within the same team, just playing as a player after being captain for so many years and still not, you know, being too assertive or too pushy in anything. He gives you space to make your own decisions and, you know, to actually discover yourself. So I think that's been his biggest quality. But at the same time, I go ask him anything, he's there giving me an advice, and he's never shying away from that. So, getting a call? Okay. Um, so yeah, he's been outstanding, and I'm really delighted that I've been able to play for so many years alongside him.
सब देखते हैं कि उसेन बोल्ट जैसे एथलीट जो कि ग्रां प्री इवेंट में जिस तरह से दौड़ते हैं, ओलंपिक फाइनल में अलग दौड़ते हैं, वो भी क्या ऐसे ही सोचते हैं इस तरह के मंच में कि कुछ अलग खेले, कुछ स्पेशल करे जो पहले नहीं किया?
देखिए नहीं, हर मैच में अगर आप आ, कोई मुश्किल सिचुएशन आती है तो माइंडसेट यही रहता है कि आप टीम के लिए अच्छे से अच्छा खेलें और एक स्पेशल परफॉर्मेंस दें ताकि टीम जीत सके। और भले वो लीग मैच हो या semifinal हो या फाइनल हो, उसका प्रेशर ज़्यादा होगा। तो क्योंकि आपको इतने सालों से प्रेशर हैंडल करने का एक्सपीरियंस है, तो आप उस चीज़ को लुक फॉरवर्ड करते हैं कि अगर कुछ प्रेशर सिचुएशन आएगी तो मैं टीम को निकाल के लेके जाऊंगा। तो I think वो मोटिवेशन रहनी बहुत ज़रूरी है और वो मेरे दिमाग में हमेशा से रही है। और अगर अपॉर्चुनिटी सामने है टीम को एक स्पेशल परफॉर्मेंस देने की, तो ज़रूर आप उसके लिए हमेशा रेडी रहते हैं। लेकिन आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप बोल्ट की बात करें या कुछ और बात करें तो एक वो सेट पैटर्न है कि उन्हें भागना ही है। बट cricket में जैसे मैंने बोला बहुत वेरिएबल्स होते हैं। अगर आप ऐसी सिचुएशन में जा रहे हैं जहाँ पे जल्दी विकेट गिरी या बाद में आपकी बैटिंग आए, तो आपको एडजस्ट करना पड़ता है। तो बट मोटिवेशन वही रहता है कि जो भी सिचुएशन आए मैं टीम को एक स्पेशल परफॉर्मेंस दे सकता हूँ, वो कोशिश पे नहीं रहती बात, तो आपको कन्विंस होके जाना पड़ता है मिडिल में। तो वैसा मेरा माइंडसेट हमेशा से ही रहता है।
विराट, शिखर को जब चोट लगी थी तो एक कंसर्न था ओपनर्स को लेके। केएल राहुल ने जिस तरह रन बनाए हैं, बहुत ज़्यादा अटेंशन उनको नहीं मिली है। एज अ कप्तान और नंबर तीन आप उनके रोल को कैसे देखते हैं?
बहुत ज़रूरी रोल है।
थोड़ा उन्होंने शुरू में स्लो स्टार्ट किया, जो अंडरस्टैंडेबल है, पहला WorldCup खेल रहे हैं और एकदम एक दूसरे रोल से ओपनिंग रोल में आ गए, जो कि बहुत वेल इक्विप्ड हैं वो करने के लिए, लेकिन एक टाइम लगता है एडजस्टमेंट, मेंटल एडजस्टमेंट एक करने में। तो थोड़ा खुल के अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाए पहले कुछ गेमों में। पाकिस्तान के अगेंस्ट बहुत अच्छा खेले, बांग्लादेश के अगेंस्ट बहुत अच्छा खेले, पर जो उनका खुद का एक स्टैंडर्ड है जैसी वो बैटिंग करते हैं वो हमें लास्ट मैच में और बांग्लादेश वाले मैच में ज़्यादा देखने को मिली। तो अपने रोल में और कंफर्टेबल होते जा रहे हैं और अब उन्हें समझ आ रहा है कि अब ये एक अपॉर्चुनिटी है एक यंग प्लेयर के लिए पहला WorldCup खेलना और स्टैंड आउट परफॉर्मेंस देना as an opener, specially knowing कि एक एक्सपीरियंस ओपनर आपके नहीं खेल रहे हैं। तो एक from a team point of view ऐसे दो स्टार्ट बैक टू बैक आपको डेढ़ सौ रन के मिल जाएँ तो बैटिंग लाइनअप को लगता है यार कि हम बहुत एक सॉलिड फीलिंग आती है। तो आई थिंक उनका रोल इतना हाईलाइट नहीं हुआ, आपने सही कहा, लेकिन रोहित के साथ वो पार्टनरशिप को बनाए रखना, स्ट्राइक रोटेट करना और मेक श्योर करना कि वो लंबी पार्टनरशिप हो टीम के लिए, उस, उसके लिए उनको भी बहुत क्रेडिट जाना चाहिए। और।